सिंदी दोस्तो में आज आपके दातों के लिए एक चब अरदस नुस्का लेकर आया हूँ तो के आपके दातों को वैट बनाने के लिए हैं अगर आप कहीं बाहर वगेरा कई फंक्शन में जाते हैं और आपके दात पीले हैं तो आपको स्माइल करने में बहुत ज्यादा दिक होती है तो दोस्तों यह नुस्का आप आजमाएंगे बिल्कुल साथ दिनों में आपके जो दात है वो चमकी ले हो जाएंगे इसकी लिए हमें चाहिए लेमन ज्याने की जो लेमन का वरास है वह मेंने निकल लिया है और यह है बेंकिंग सोडा जोगी खाने का आता है तो सबसे पहले हमें आधा चमाच पेंकिंग सोडा लेना है और फिर आधा चमाच लिम्बू का रास इसमें भी लाना है आप मिलेंगे तो इस तरह से हो जाएगा फिर इसको अच्छी तरह से हमें लिक्स करना है यक से दो मिलिक तक तो यह नुश्का आपको साथ दिनों तक करना है और केसे करना है मैं आपको बताऊंगा इससे आपके दाथ अगर पीले है तो सिर्फ साथ ही दिनों में बहुत ही चमकिले हो जाएंगे मंगर आपको इसको गाड़ा बनाने को सबसे पहले अच्छी तरह से मिक्स करना होगा यानिकी एक से दो मिलिक तक इसको ऐसे ही मिक्स करना है जब आप इसको मिस्ट कर लेंगे तो सीप अपने दातों पर इसको डेट मिलिक तक यूज करना है यानिकी आप जो रेजुलर ब्रस यूज करते हैं मैं आपको डिखाऊंगा कि इसको किस तरह से करना है जो लेमने उसमें विटामिन C होता है हमारे दातों को बहुत ही सफच कर देता है जोस्तों यह मैंने खुद अपने दातों में ट्राइ किया है और सादDINel के बाद यूज करने के बाद जब मुझे लगा कि यह नुज का सही है तब मैं इसे आपके सामने खेस करेऊ हमें तो यह देखिए इस तरह से जब यह हो जाए तब हम जो रेगिलर ब्रस यूज करते हैं उसमें ब्रस में इस तरह से हमें ले लेना है फिर जो हमारे दात होते हैं उसमें जब सुबे हम ब्रस करते हैं उसी तरह से इसको यूज करना है मगर आपको एक बाद धियान रखने हैं कि इसको डेट मिनिट से ज्यादा अपने दातों पर नहीं करना है अगर डेट मिनिट से ज्यादा आप करेंगे तो आपके मसूड़े हैं वो ठीले पड़ सकते है तो हर रोज आप साथ गिनों तक ये नुश का असमय है आपके दात बहुती सफेथ हो जाएंगे दोस्तो अगर आपको इस तरह के वीडियो पसंद आते हैं तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं हर रोज इस चैनल पर नए वीडियो अपलोड करता हूँ तो दोस्तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और कुछ सवाल है